मारे गाउ शहर के पूर्व गौराला फाटा के पास स्टेट हाइवे पर हुए हादसे में एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई जबकि एक व्यक्ति को गंबे रूप से घायल करने की दुर्भा के पुर्ण घटना राग बारा बजी हुई मृतक बाल कृष्ण महादेव पंच भाई और घायल पचास वर्षे शिवदास पाइगन को गंबे रूप से घायल हो गए उन्हें इलाज के लिए वणी के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है दोनों चंद्रपूर जिले के रहने वाले है मारे गाउ से दूपईया वाहन डबल सीटर गौराला फाटा स्टेट हाइवे पर वनी जा रहा था वही सडकों पर बने गड़ों से बचते हुए मालवाहक वाहन से जोरदार टक्कर में दूपईया मोटर साइकल क्षती ग्रस्थ हो गई चौपईया वाहन सडक की और निकल गया सुत्रों ने जानकारी दी कि महिला खेती हर मजदूर क्रिशी कार्य के लिए नरसाला आ रही थी और उन्हें मामूली चोटे आई है महिला का वानी के एक अस्पताल में इलाज चल रहा है चबकि मुरुत अकबाल कृष्ण को मारे गाव के ग्रामिन अस्पताल में लाया गया है और गंबी रूप से घायल शिवदास को इलाज के लिए चंदरपूर रेफर कर दिया गया मारे गाव पुलीस इस घटना की आगे की जांच कर रही है विकेवी नियूस के लिए यवतमाल से अजीत महिंदर की रिपोर्ट सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता की फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंची जाता है सुरुची मसालिश खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची